नमस्का दोस्तों मुक्त के उच्छा चैनल में आप सभी लोगों का स्वागत है अब मैं आप लोगों को लीवर की खराबी से होने वाले साइड एफेक्टर उनका दारा मैं आपको लोगों को बताने का प्रयास परूँगा लीवर खराब हो जाए तो हम क्या उसके लिए करें और उसके लिए क्या हमारे पास सरल से सरल उपाए हैं इनकों किस प्रकार थे हम ठीक कर सकते हैं बड़ा आसान उपाए हैं लोग क्या करते हैं कि जैसे की पत्थर का काम करने वाले जैसे की गुरगाओं में क्रेसर का काम होता उसमें पत्थर का ही सारा काम होता तो उसके लुड़ने के लिए फिर वे क्या काते हैं कि दूल को साफ करने के लिए वे शराब पीते हैं यह सबसे खताइनाक काम है उन लोगों को बताना चाहूंगा कि शराब से विकल्प हटा करके यदि आप गुड़ पचास ग्राम पर से दिन खाएंगे तो आपका शारे सरीर की शु सराब करी राल शाथ में सराब भी खराब करेगी परिणाम यह निकलेगा कि अगर जो मिट्टी से आदमी मरेगा बहुत जादा अगर जो साल बर में तो शराब पी करके ठीक करने के चकर में आप 8 महीने में ही चले जाओगे यह पक्की बात है इसलिए यदि आपको बचना ह है तो अब मैं आपको उपाय बता दिया है कि अगर जो कच्छडा जा रहा है धूल मिट्टी जा रही उसको साथ करने के लिए तो आप गुड़ को इस्तेमाल कर लें लेकिन अब जिसका लीवर खराब हो ही गया इमांडी जी गल्ती वस तरा पीली नहीं जानता है अब क्या करें अब उसने तो कर लिया है अब क्या होना चाहिए उसके लिए भी कोई उपाय हो तो उसके लिए उपाय बड़ा आसान है आप यदि करना चाहो तो बड़ी आसानी से कर सकते हो मैं आपको उपाय बताता हूं अगर जो आपका लीवर खराब हो गया है तो आप गवमूत्र यदि लगातार पिएंगे आपका लीवर बहुत जल्दी लगबग तीन महीने में बिल्कुल ठीक हो जाएगा जिसमें कोई संदेह नहीं है और आपको गवमूत्र पचास ग्राम पीना पड़ेगा प्रति दिन और यदि ये आप करेंगे और गुड़ खाते रहें ये भी लीवर को दम देगा और क्या कहते हैं लीवर की खराबी के लिए आमला या तरफला चून इसको आप इसके माल करोगे ये भी बहुत अच्छी दम देता है और इस प्रकार से आप बड़े आसानी से अपने लीवर की खराबी को ठीक कर सकते हो और अगर जो आप शराब से बचे अब शराब पीने वालों के लिए बता दें जो व्यक्ति शराब पिएंगे तो उनका लीवर खराब होगा ही दूसरा बता दें जो व्यक्ति अधिक अंग्रेजी दवा खाएगा उसका लीवर खराब होगा ही और यदि इससे बचना है तो अंग्रेजी दवाता बहिसकार करो और शराब का भी बहिसकार करो तब ही आप बच सकते हो अन्यधाप का लीवर खराब हो जाएगा अगर जो पूरा लीवर खराब हो गया डैमेज हो गया तो आपकी मृत्यू हो सकती है क्योंकि हमारे गाउं में एक व्यक्ति की मृत्यू हो गई थी उन्होंने गलती क्या कि लीवर को साप करने की चक्कर में उन्होंने शराब का माध्यम बनाया और शराब ने उनकी जान ले लीवर तो ठीक हुआ नहीं व्यक्ति ही चला गया रोग तो गया नहीं रोगी चला गया इसलिए आपको बचन प्रवाज करेंगे नमसकार जैहिंद आप सभी लोगों से विदा चाहते हुए इस परकार से आप इलाज करेंगे नमसकार